हेलो एवरीवन, मैं Shubham Chaturvedi concept competitive classes Madan Mahal Jabalpur से आप सभी के लिए मैथ्स का एक नया टॉपिक लेकर आया हूं, AP, GP and HP। यदि आपको इस टॉपिक में ज़रा भी प्रॉब्लम होती है तो आप यकीन मानिए कि इस वीडियो सीरीज़ को देखने के बाद आपको ये टॉपिक बहुत आसान लगेगा और आप इसे बहुत सरल तरीके से कर सकेंगे। तो आज हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन समझेंगे और आज मैं आपको इसके सभी कॉन्सेप्ट और बहुत बढ़िया बढ़िया ट्रिक और साथ ही साथ में इसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी करवाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी कि AP होता क्या है। तो it is a mathematical sequence in which the difference between the two consecutive terms is always constant, यानी कि समांतर श्रेणी वह गणितीय अनुक्रम है जिसमें दो समांतर पदों के बीच का अंतर सदैव क्या होता है, एक समान रहता है। तो ये चीज आप याद रखिएगा, समांतर श्रेणी यानी कि AP एक ऐसा क्या है आपका मैथमेटिकल सीक्वेंस है जिसमें कंसेक्टिव टर्म्स का जो डिफरेंस है वो या आप, आप याद रखिएगा क्या होता है, इक्वल रहता है। मतलब जैसे सपोज मेरे सामने एक सीरीज है AP में, ये सीरीज है मेरी T one, T two, T three, T four, dash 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 T N तक, और यदि मैं बात करूं यदि ये सीरीज आपकी AP पर है तो इसके हर कंसेक्टिव टर्म का जो डिफरेंस होगा वो इक्वल होगा, यानी कि टी वन और टी टू का जो डिफरेंस होगा, टी टू और टी थ्री का जो डिफरेंस होगा, टी थ्री और टी फोर का जो डिफरेंस होगा, और इसी प्रकार टी फोर और टी फाइव का जो डिफरेंस होगा, और इस टाइप से जो डिफरेंस आपका चलता रहेगा वो आपका क्या रहेगा, इक्वल, यानी कि difference equals to T two minus T one equals to T three minus T two equals to T four minus T three equals to T N minus T N minus one. तो आई होप आपको क-, यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि मैंने आपको क्या समझाया। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में कंसेक्टिव टर्म्स के बीच में जो डिफरेंस होता है वो हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। अब हम इसके आगे के कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देखें तो आपको एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी कि AP समांतर श्रेणी गिवन है, यह आपकी T one, T two, T three, T four, dash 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 T N, और ये जो आपकी सीरीज है मैंने इसको नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया आपका कि ये हो गई आपकी तीन, सात, ग्यारह, पंद्रह और कहाँ तक हो गई आपकी नाइन्टी वन तक। मतलब यहाँ पर सीरीज की जो टर्म वन है ये कितनी हो गई थ्री, टर्म टू कितनी हो गई सेवन, टर्म थ्री कितनी हो गई इलेवन, टर्म फोर कितनी हो गई आपकी फिफ्टीन और टर्म एन कितनी हो गई नाइन्टी वन। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा।
अब यदि ये AP में है तो इनके बीच का जो कॉमन डिफरेंस होगा वो क्या होगा, इक्वल होगा। तो देखिए आप तीन और सात का डिफरेंस कितना हो जाएगा, चार। तो तीन और सात का डिफरेंस कितना हो गया आपका, चार हो गया। उसके अलावा आप देखें ऐसे ही तो यहाँ पे सात और ग्यारह का डिफरेंस भी कितना हो गया, चार। ग्यारह और पंद्रह का डिफरेंस भी कितना हो गया, चार। तो इस टाइप से ये जो डिफरेंस रहेगा चार का, ये क्या होगा आपका, सेम है। तो I hope यहाँ पर यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब AP में आप याद रखिएगा कि जो फर्स्ट टर्म होती है हम उसको डिनोट करते हैं ए से। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि हम फर्स्ट टर्म यानी कि प्रथम पद को हमेशा काहे से रिप्रेजेंट करेंगे, ए से रिप्रेजेंट करेंगे। वहीं जो कॉमन डिफरेंस होगा यानी कि सार्व अंतर होगा, हम उसको किससे किससे रिप्रेजेंट करेंगे, डी से। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि जो फर्स्ट टर्म होगी हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे ए से, और जो कॉमन डिफरेंस यानी कि डी होगा हम उसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे, सर्वान सार्व अंतर को डी से। अब यहाँ पर हम देखते हैं तो सबसे पहले यदि आप बात करें तो मैंने आपको बताया कि जो फर्स्ट टर्म है टी वन, इसको हमने किससे रिप्रेजेंट कर दिया, ए से। तो T one equal to A. अब जब मैं दूसरी टर्म टी टू निकालूंगा तो देखिए दूसरी टर्म मेरी कितनी हो गई, टी टू कितनी हो गई मेरी सात। अब दूसरी टर्म यदि मुझे निकालनी है तो मुझे पहली टर्म में कॉमन डिफरेंस को ऐड करना पड़ेगा, मतलब कि दूसरी टर्म यदि मुझे निकालनी है तो मुझे पहली टर्म तीन पे चार कॉमन डिफरेंस को ऐड करूंगा तो तभी तो ये सात आएगा ना। तो दूसरी टर्म निकालने के लिए मुझे पहली टर्म में कॉमन डिफरेंस को ऐड करना पड़ेगा, यानी कि टी टू बराबर ए प्लस डी। अब देखिए यदि मुझे तीसरी टर्म निकालनी है, तीसरी टर्म निकालनी है तो मुझे पहली टर्म तीन में कॉमन डिफरेंस चार और चार को कितनी बार ऐड करना पड़ेगा, दो बार। आप खुद देखिए तीन और चार सात, सात और चार ग्यारह, तभी तो तीसरी टर्म ग्यारह आएगी ना भाई। तो तीसरी टर्म को लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि पहली टर्म ए में कॉमन डिफरेंस चार को कितनी बार ऐड करना पड़ेगा, दो बार, यानी कि तीसरी टर्म के लिए मुझे डिफरेंस को दो बार ऐड करना पड़ेगा, यानी कि T three equal to A plus two D. I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अब आप यहां पर देखें, देखिए और इसके आगे भी समझा देता हूं। जैसे सपोज मुझे चौथी टर्म है तो चौथी टर्म 15 के लिए मुझे पहली टर्म तीन में कॉमन डिफरेंस चार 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 तीन बार ऐड करना पड़ेगा, यानी कि चौथी टर्म बराबर हो जाएगा ए प्लस डी, डी और डी, तो कितना हो जाएगा थ्री डी। तो यहां पर आप देख लें पहली टर्म टी वन बराबर क्या हो गया आपका ए, उसके बाद दूसरी टर्म टी टू बराबर ए प्लस डी, तीसरी टर्म टी थ्री बराबर ए प्लस टू डी और चौथी टर्म टी फोर बराबर क्या हो जाएगा आपका, बराबर क्या हो जाएगा ए प्लस थ्री डी।
अब यहाँ पर यदि आप ध्यान से देखेंगे तो दूसरी टर्म से यदि आप देखें तो दूसरी टर्म T2 बराबर a plus D, यानी कि कॉमन डिफरेंस दो में से एक कम किया हमने तो केवल एक बार ऐड हुआ है। तीसरी टर्म में देखें तो कॉमन तीन में से एक कम करेंगे तो दो आएगा, तो कॉमन डिफरेंस दो बार ऐड हुआ है। चौथी टर्म में देखें तो कॉमन डिफरेंस चार में से एक कम किया तो कितनी बार ऐड हुआ है, यहाँ पर तीन बार ऐड हुआ है। तो यहाँ से आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा कि यदि दूसरी टर्म है तो दो में से एक गया, कॉमन डिफरेंस केवल एक बार ऐड हुआ है। यदि हम सपोज nth term निकालना चाहते हैं AP में तो ये हो जाएगा आपका a plus N minus one, तो ये हो जाएगा n minus one और इंटू क्या हो जाएगा d। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। तो आप ये चीज फॉर्मूला यहां से ये चीज याद रखिएगा कि nth term in AP T N equals to A plus N minus one into D. तो ये चीज आप याद रखिएगा कि nth term in AP equals to T N equals to A plus N minus one into D. अब यहां पर हम इसको समझते हैं थोड़ा सा और, जैसे सपोज मुझे ट्वेंटीथ टर्म निकालनी है तो ट्वेंटी टर्म निकालनी है मतलब कि मुझे टी ट्वेंटी की वैल्यू निकालनी है, तो ये हो जाएगा मेरा ए प्लस, अब ट्वेंटी में से एक गया तो कितना ट्वेंटी माइनस वन, तो ये कितना हो जाएगा नाइनटीन और इंटू कितना हो जाएगा डी। अब ऐसे ही यदि मैंने मुझे क्या करना है, सपोज मुझे क्या करना है कि सेवेंटीथ टर्म निकालनी है, टी सेवेंटी की वैल्यू निकालनी है, तो टी सेवेंटी बराबर क्या हो जाएगा आपका A plus seventy minus one, seventy minus one यानी कि क्या हो जाएगा आपका सिक्सटी नाइन डी। तो I hope आपको यहां तक का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब जैसे सपोज मैंने आपसे बोला कि मैंने आपको ये कंडीशन दे दी कि मैंने आपसे बोला a plus fifty four D, तो ये कौन सी टर्म होगी, तो a plus fifty four D यानी कि यहां से आप खुद देखें कि जो टर्म है उस पे एक कम किया तो 54 आया। अब टर्म में एक कम करने के बाद 54 इंटू डी, तो टर्म क्या हो जाएगी इससे एक ज्यादा यानी कि कितनी हो जाएगी 55। तो I hope आपको यहां तक समझ में आ गया होगा कि टर्म से एक कम कर देंगे तो डिफरेंस का क्या निकल जाता है आपका मल्टीपल निकल जाता है। तो टी एन बराबर A plus N minus one into D. अब आगे हम इसका समझ लेते हैं, तो एक क्वेश्चन चलिए कर लेते हैं यहाँ पे। Find the twentieth term for the given AP. और ये जो आपकी, आपकी जो समांतर श्रेणी है ये क्या है, 12, 19, 26, 33, 33 और डैश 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 ये चल रही है। और आपको इस AP में क्या करना है कि 20वीं टर्म फाइंड करनी है। अब आपको इस पे 20वीं टर्म फाइंड करनी है यानी कि टी ट्वेंटी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो टी ट्वेंटी बराबर क्या हो जाएगा A plus twenty minus one यानी कि कितना हो जाएगा 19 और इंटू कितना हो जाएगा डी। तो I hope आपको यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे ए कितना है डी कितना है चलिए उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले ए, ए यानी कि फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है आपकी 12, तो ये हो गया। उसके बाद कॉमन डिफरेंस डी, तो कॉमन डिफरेंस डी देखें 19 माइनस ट्वेल्व तो ये कितना हो जाएगा आपका सेवन। तो कॉमन डिफरेंस कितना हो गया सेवन। तो अब यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं तो ए की वैल्यू हो गई आपकी 12 plus 19 multiply by common difference कितना हो गया आपका सेवन। तो ये हो जाएगा आपका कुल मिला के 12 प्लस 19 सेवन सा कितना होता है 133। तो 133 प्लस 12 तो ये कितना हो जाएगा आपका 145। तो I hope आपको ये पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि nth term in AP equals to a plus n minus one into D. और फॉर्मूला कैसे आया मैंने आपको ये भी डिराइव करके बताया कि फॉर्मूला कैसे आया। चलिए अब इसका सेकेंड कॉन्सेप्ट समझते हैं। तो सेकेंड कॉन्सेप्ट है sum of n terms in AP, यानी कि समांतर श्रेणी के n पदों का योग। तो इसका फॉर्मूला होता है S N equals to N by two bracket में two A plus N minus one into D. तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, समांतर श्रेणी के n पदों का योग यानी कि sum of n terms in AP equals to N by two bracket में two A plus N minus one into D. अब यदि इस इक्वेशन में मैं इस टू ए को क्या ऐसे तोड़ सकता हूँ दो पार्ट में, ए प्लस ए, कोई प्रॉब्लम होगी क्या इस पे? नहीं होगी। उसके बाद देखिए plus n minus one into D, तो ये हो गया आपका प्लस एन माइनस वन और इंटू क्या हो जाएगा आपका डी हो गया। अब जरा आप ध्यान से इस कॉन्सेप्ट को समझे तो a first term plus a plus n minus one into D, ये मैंने आपको बताया किसके बराबर होता है, nth term या फिर लास्ट टर्म। तो यहाँ से आपका एक और फॉर्मूला निकल के आता है कि sum of n terms in AP equals to n by two bracket में first term plus last term. तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि यहाँ पर मैंने आपको सम ऑफ एन टर्म्स के जो फॉर्मूले बताए हैं ये टोटल दो फॉर्मूले बताए हैं। पहला फॉर्मूला है आपका S N equals to N by two bracket में two A plus N minus one into D, या फिर S N equals to N by two first term plus last term. अब क्वेश्चन की डिमांड के अकॉर्डिंग हम इन फॉर्मूलेस को लगाएंगे और इनको सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब आ जाते हैं यहाँ पर। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन को। तो यहाँ पर क्वेश्चन है आपका find the sum of first twenty five term of AP, यानी कि आपकी ये जो समांतर श्रेणी है इसके हमको पहले 25 पदों का योग निकालना है। समांतर श्रेणी क्या क्या है आपकी, 18, 29, 40 डैश डैश डैश, यानी कि 18, 29 और 40, और ये आपकी सीरीज चल रही है। तो चलिए मैंने आपको अभी फॉर्मूला बताया उसको लिख भी देता हूँ। Sum of n term in AP equals to formula क्या होता है, एन बाई टू ब्रैकेट में हो जाएगा आपका Two A plus N minus one into D. अब ये फॉर्मूला आपको नहीं लिखना है, यहाँ पर मैं केवल आपको कॉन्सेप्ट के लिए बता रहा हूँ। चलिए तब यहाँ पर सॉल्व करते हैं सबसे पहले, तो इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं हम। चलिए तो यहाँ पर आप देखें तो एन टोटल टर्म कितनी है 25, तो ये हो जाएगा आपका 25 बाई टू। उसके बाद टू इंटू ए, अब two into first term A, अगर हम देखें तो फर्स्ट टर्म कितनी है आपकी 18 है, तो ये हो गया। उसके बाद कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस है 29 माइनस एटीन, तो ये कितना हो जाएगा 11। चाहे तो यहाँ भी देख लें आप 40 माइनस ट्वेंटी नाइन, तो ये भी होगा 11। तो कॉमन डिफरेंस हो गया आपका 11। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका two into first term A, यानी कि ये हो गया आपका 18 और प्लस उसके बाद फिर n minus one, total term कितनी है 25, तो 25 माइनस एक, n minus one, twenty five minus one, यानी कि कितना हो जाएगा 24 होगा। और multiply by common difference D, common difference D कितना हो जाएगा आपका 11। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब आगे कर लेते हैं इसको, तो आगे करते हैं चलिए, तो ये हो जाएगा आपका 25 बाई टू और मल्टीप्लाई बाय, यहाँ पर अब हम इसको सॉल्व करते हैं 18 टू ज़ा कितना हो जाएगा 36 और प्लस उसके बाद 24 इंटू इलेवन, तो 24 इंटू इलेवन, तो ये हो जाएगा आपका 264। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब आगे करते हैं तो ये हो जाएगा आपका 25 बाई टू और मल्टीप्लाई बाय 264 प्लस कितना हो जाएगा आपका 36। तो चलिए यहाँ पर इसको करते हैं, तो 264 प्लस 36 तो ये हो जाएगा आपका 300, तो ये हो गया आपका 300। अब इसको हम सॉल्व करें तो ये हो जाएगा आपका टोटल 25 इंटू थ्री कितना हो जाएगा आपका 75, उसके बाद डबल जीरो और डिवाइडेड बाय टू, और इसको हम कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा 2 से कैंसिल करेंगे तो इसका जो सम निकल के आएगा 7500 डिवाइडेड बाय टू, तो ये हो जाएगा 3750। यहाँ पर मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप कॉन्सेप्ट बताए हैं, इसलिए इसका सॉल्यूशन थोड़ा सा लंबा लगा है। आप इसको स्किप करके अपना कैलकुलेशन मन में करके भी सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope आपको यहाँ तक अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब आ जाते हैं आगे, तो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है find the sum of given AP. ये जो आपको AP गिवन है, यहाँ पे हमको क्या करना है, इसका सम निकालना है भाई, ठीक। अब इस AP में ये जो स्टार्ट हो रही है 40, 49, 58 डैश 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 310। अब यदि हम इस AP को देखें तो यहाँ पे कितनी टर्म है हमको ये तो पता नहीं है, बस हमको इसकी लास्ट टर्म यानी कि nth term पता चल रही है, और nth term कितनी है आपकी 310। तो nth term हो गई 310, उसके अलावा फर्स्ट टर्म जो हो गई आपकी ये कितनी हो गई 40, और इनका डिफरेंस देखें तो 49 माइनस फोर्टी तो ये हो जाएगा आपका कितना 9, तो इनका डिफरेंस है 9।
तो चलिए हम इसकी सबसे पहले नंबर ऑफ टर्म निकालते हैं। तो फॉर्मूला वही AP वाला कि nth term equals to A plus N minus one into D. तो चलिए nth term यहाँ पर कितनी है आपकी 310, तो nth term हो गई 310 बराबर ए। तो ये हो जाएगा आपका ए, ए की वैल्यू कितनी है गिवन है आपको 40, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया आपको 40 प्लस, अब टर्म तो नहीं पता भाई, तो ये हो जाएगा आपका n minus one और मल्टीप्लाई बाय डी कितना हो जाएगा आपका 9। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब 40 इस साइड आएगा तो माइनस चालीस होगा, तो 310 माइनस फोर्टी कितना हो जाएगा आपका 270, और 270 इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका n minus one और मल्टीप्लाई बाय कितना हो जाएगा 9। तो यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 30, माइनस वन इस साइड आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, तो 30 प्लस वन यानी कि जो टर्म निकल के आएगी ये कितनी हो जाएगी 31। तो I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि मैंने आपको क्या बताया। अब आपको भी टर्म भी दिख रही है, नंबर ऑफ टर्म दिख रही है, फर्स्ट टर्म दिख रही है, लास्ट टर्म दिख रही है, और आपको क्या करना है, इसका सम फाइंड करना है, यानी कि योग फाइंड करना है। तो मैंने आपको फॉर्मूला बताए थे सम के, दो फॉर्मूले बताए थे, एक बताया था sum of n term equals to N by two bracket में two A plus N minus one into D, और एक और फॉर्मूला बताया आपको कि एन बाई टू ब्रैकेट में first term plus last term. अब यहाँ पर एन भी गिवन है, फर्स्ट टर्म भी गिवन है, लास्ट टर्म भी गिवन है, तो चलिए हम इसी को सॉल्व कर लेते हैं। तो निकाल लेते हैं हम इसका सम, तो ये हो जाएगा आपका N by two, total term कितनी हो गई 31, तो ये हो जाएगा thirty one by two multiply by first term, first term कितनी हो जाएगी आपकी 40, तो ये हो गया, plus last term, last term कितनी हो जाएगी आपकी 310, तो ये हो गया। अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं, चलिए, तो ये हो जाएगा आपका थर्टी वन बाई टू और मल्टीप्लाई बाय यहाँ पर देखिए तो 310 और 40, तो कितना हो जाएगा आपका 350, ये हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं, चलिए, तो सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं, 2 का डिविजिबल है तो यहाँ पे 31 का मल्टीप्लाई करते हैं 355 के 350 के साथ, तो 31 फाइव ज़ा कितना हो जाएगा आपका 155, कैरी किया हमने 15, 31 थ्री ज़ा 93 और 15 कितना हो जाएगा आपका 108। तो ये हो गया 110 और 50, और अब इसको 2 से कैंसिल कर देते हैं तो टू फोर ज़ा टू फाइव ज़ा टेन, तो ये हो जाएगा आपका, सॉरी टू फाइव ज़ा टेन, उसके बाद टू फोर ज़ा एट और ट्वेंटी फाइव, तो इसका जो सम निकल के आएगा ये हो जाएगा आपका 5425। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि कैसे मैंने किया है। यहाँ पर भी आप स्टेप बचा सकते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नंबर ऑफ टर्म का एक फॉर्मूला और बना दिए गया है लोगों का, लेकिन आप याद रखिए आप जितने फॉर्मूले याद करेंगे उतना कंफ्यूजन रहेगा, तो आप उसी फॉर्मूले से इसको सॉल्व करें, आपका आंसर भी उतने ही समय में आएगा। जबरदस्ती आपको एक और फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब आ जाते हैं हम आगे। तो आगे अब हम इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं। तो three numbers A B and C are in AP, यानी कि यदि तीन संख्याएं ए बी और सी AP यानी कि समांतर श्रेणी में है, तो क्या बोला उनने, B equals to A plus C by two, where B is arithmetic mean यानी कि समांतर माध्य ऑफ ए एंड सी, यानी कि यहाँ पे जो बी है ये क्या है, अर्थमेटिक मीन है, यानी कि क्या है, समांतर माध्य है, ठीक। बी क्या है आपका, समांतर माध्य है। तो ये चीज आप याद रखिएगा, यानी कि किसी भी समांतर श्रेणी में यदि हम बात करते हैं और यदि कंसेक्टिव नंबर्स हैं तो याद रखिएगा आप उस केस में कि जो बीच वाला नंबर होगा वो बाकी दो के एवरेज के क्या होता है, बराबर। चाहिए तो देखिए आप यहाँ पर हम ये जो सीरीज गिवन है इसको सॉल्व करते हैं हम। देखिए ध्यान से आप देखिए सीरीज को कि सीरीज को देखिए, सबसे पहले देखिए चार, सात और दस, इस पे सॉल्व करते हैं तो बीच का नंबर हो गया आपका सात, बाकी दो नंबर के एवरेज के बराबर होगा। तो आप खुद देख लीजिए चार और दस कितना हो जाएगा चौदह, और दो से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा सात। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। इसके अलावा आगे भी देख लीजिए आप, अब अगली कंडीशन हम देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हो गया आपका सेवन, टेन और थर्टीन, तो यहाँ पे बीच का नंबर टेन बाकी दो नंबर के एवरेज के बराबर होगा। तो आप देख लें सेवन प्लस थर्टीन कितना हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी बाय टू यानी कि कितना हो गया टेन। तो यहाँ पर आप ये चीज याद रखिएगा कि अर्थमेटिक मीन, अर्थमेटिक मीन का मतलब हो जाएगा आपका कि जो मिड का नंबर रहेगा बाकी दो उसके जो अगल बगल के नंबर रहेंगे उनके एवरेज के क्या रहेगा, बराबर रहेगा। तो यहाँ तक का आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैंने टोटल आपको AP में तीन फॉर्मूले बताए। पहला फॉर्मूला आपको मैंने क्या बताया कि किसी भी AP में nth term equals to क्या होता है आपका a plus n minus one into क्या हो जाएगा डी। उसके अलावा मैंने सेकेंड फॉर्मूला आपको क्या बताया कि किसी भी AP में एन टर्म का जो सम होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है एन बाय टू ब्रैकेट में क्या हो जाएगा आपका two a plus n minus one into d, या फिर sum of n term equals to क्या हो जाएगा आपका एन बाय टू, उसके बाद फिर first term plus last term. और थर्ड मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि यदि ए बी और सी AP में है तो जो बीच का नंबर होगा बाकी दो नंबर के एवरेज के बराबर होगा, यानी कि b equals to A plus C by two where b is arithmetic mean यानी कि समांतर माध्य। तो आपको यहां तक AP के सभी कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम AP के बहुत बढ़िया बढ़िया और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को करेंगे और आपको वो बहुत शानदार और सरल तरीके से मैं आपको बताऊंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।